Mohammad Shah रोशन अख्तर। चलिए आज Mohammad Shah रोशन अख्तर के बारे में जानते हैं। इनका पूरा नाम अबुल अल फतह रोशन अख्तर नसीरुद्दीन Mohammad Shah था। इनका जन्म 7 अगस्त 1702 को फतेहपुर में हुई और इनकी मृत्यु 26 अप्रैल 1748 को दिल्ली में हुई। ये मुगल वंश के चौदहवें बादशाह थे। ये लंबे समय के लिए मुगल साम्राज्य पर शासन किए 1719 से 1748 ईस्वी तक। Rafi ud-Daulah की मृत्यु के बाद सैयद ब्रदर ने उनको गद्दी पर बैठाया था। आखिर सैयद ब्रदर कौन थे, आइए जानते हैं। हुसैन अली और उनका भाई अब्दुल्ला भारतीय इतिहास में किंग मेकर के नाम से जाने जाते हैं। किंग मेकर मतलब राजा बनाने वाले। राज्य में अपने प्रभाव के कारण वे किसी को भी बादशाह बनाने की क्षमता रखते थे। आखिर उन्हें किंग मेकर क्यों कहा जाता था, आइए जानते हैं। उन्होंने चार मुगल बादशाहों Farrukhsiyar, Rafi ud-Darajat, Rafi ud-Daulah और Mohammad Shah को बादशाह बनने में सहायता की थी। उत्तराधिकार के युद्ध में दोनों भाइयों ने, अब्दुल्ला खां और हुसैन अली ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 1708 में राजकुमार अजीमुशान ने हुसैन अली को बिहार के एक महत्वपूर्ण पद दिया और 1711 में अब्दुल्ला खां को इलाहाबाद में अपना नायब नियुक्त किया। इस एहसान के बदले में सैयद ब्रदर ने 1713 में दिल्ली की गद्दी के लिए हुई युद्ध में अजीम उशान के पुत्र Farrukhsiyar का साथ दिया। सैयद ब्रदर के इस कार्य से प्रसन्न होकर Farrukhsiyar ने अब्दुल्ला खां को अपना वजीर नियुक्त किया और हुसैन अली को मीर बख्शी के पद पर नियुक्त किया। हालांकि Farrukhsiyar बादशाह बने थे सैयद ब्रदर की मदद से, तो उन्हीं के खिलाफ षड्यंत्र करने लगे। तो फिर सैयद ब्रदर ने उन्हें पद से उतार दिया और फिर उनकी हत्या कर दी। फिर सैयद ब्रदर ने Rafi ud-Darajat को पद पर बैठाया 1719 को। Rafi ud-Darajat की मृत्यु बीमारी के कारण हुई, टीबी के कारण। फिर सैयद ब्रदर ने Rafi ud-Daulah को पद पर बैठाया 1719 को ही। Rafi ud-Daulah जून 1719 से सितंबर 1719 तक ही शासन कर सके, केवल चार महीने तक। उनकी मृत्यु डायरिया के कारण हुई, लेकिन बहुत से इतिहासकार बताते हैं उनकी हत्या कर दी गई। फिर उसके बाद मोहम्मद रोशन अख्तर को सैयद ब्रदर ने गद्दी पर बैठाया। दरबार में सैयद ब्रदर के बढ़ते हुए प्रभाव के कारण एक विरोध उत्पन्न हुआ। उन्हें समाप्त करने का षड्यंत्र किया गया। इस षड्यंत्र में ईरानी दल का नेता मोहम्मद आमिर खां, Mohammad Shah और कुदसिया बेगम शामिल थी। 8 अक्टूबर 1720 को हैदर बेग ने छुरा घोंपकर हुसैन अली की हत्या कर दी। अपने भाई का बदला लेने के लिए अब्दुल्ला खान ने विशाल सेना लेकर Mohammad Shah के विरुद्ध चढ़ाई कर दी। 13 नवंबर 1720 को हसनपुर के स्थान पर अब्दुल्ला खां हार गए। उन्हें बंदी बना लिया गया और विष देकर उन्हें मार डाला गया।
इस प्रकार Mohammad Shah के शासनकाल में सैयद ब्रदर का पूरी तरह से अंत हो गया। Mohammad Shah अयोग्य शासक थे। वह अपना अधिकांश समय पशुओं की लड़ाई देखने तथा वेश्याओं और मदिरा के बीच गुजारा करते थे। इसी कारण उन्हें रंगीला के उपाधि से भी जाना जाता था। फारस के शासक nadir Shah ने सत्रह सौ उनचालीस में Mohammad Shah के समय में ही दिल्ली पर आक्रमण किया था। बाजीराव प्रथम के नेतृत्व में 500 घुड़सवार लेकर मार्च सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में उन्होंने दिल्ली पर चढ़ाई की, परंतु सम्राट ने इसका कोई विरोध नहीं किया। तो ये था Mohammad Shah के बारे में। आई होप आपको समझ में आया होगा।
अगर इस वीडियो से हेल्प मिली तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। हमारे द्वारा दिए गए लिंक से अपने स्टेशनरी के सामान खरीद सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा।